NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे जो येड्डी डायरीज के नाम पे इस वक्त कैरावन कैरावन ने छापा है और इसमें जो सनसनीखेज खबर ये है कि बड़े bjp की मिनिस्टर्स की नाम है जिनको येदियुरप्पा ने पैसे दिए थे और छोटे मोटे रकम नहीं, डेढ़ सौ करोड़, सौ करोड़, पचास करोड़ इस तरह के बातें इसमें है। और इससे भी बड़ी बात, bjp की सेंट्रल कमेटी को, इनको केंद्रीय जो मूल संगठन का कमेटी है, उनको भी भारी रकम चुनाव के पहले दिया गया था। इसको चर्चा करने के लिए हमारे साथ है paranjoyguhathakurta, इकोनॉमिक जर्नलिस्ट, जिनको पॉलिटिकल कमेंटेटर, इकोनॉमिक जर्नलिस्ट। हमारे साथ और है उर्मिलेश, वरिष्ठ पत्रकार, जो कि राजनीतिक विषयों पे और मीडिया के विषयों पे काफ़ी दिलचस्पी लेते हैं और हमारे साथ कई बार हफ्ते में आते हैं बातचीत करने के लिए। पौरंजय जी, आपसे शुरू करूंगा। मोटा मोटी ये जो तस्वीर निकल के आई है काफ़ी खतरनाक है। दो सौ, दो हज़ार सत्रह में ये जब्त हुआ डायरी, येदियुरप्पा के डायरी जब्त हुआ शिव कुमार के घर से, जो कि कांग्रेस के एमएलए थे। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में ये डायरी पहुंचा। और दूसरी बात है कि जेटली जो फाइनेंस मिनिस्टर थे उसके पास ये डायरी के बारे में पूछा गया, इसके बारे में और छानबीन करे क्या। अब लगता है कि इसके बाद कोई छानबीन हुई नहीं और वही ज्यों के त्यों ये वहाँ पर जो कहते हैं इन्वेस्टिगेशन वहीं पर रुक गया। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और सबसे बड़ी बात, मूल चित्र क्या निकल के आ रहा है इससे?
ये जो कैरावैन का जो वेबसाइट में आज आथिरा कोनिकारा और नीलीना एमएस, इन्होंने जो एक तरह से खोजी पत्रकार है दोनों, उनको मिला है ये जो येदियुरप्पा जो भूतपूर्व karnataka का जो मुख्यमंत्री है उनका एक डायरी, उसमें लगभग 1800 करोड़ से ज़्यादा लिखित रूप में अपने हाथ में उन्होंने लिखा। एक karnataka जो जो विधानसभा का एक डायरी है 2009 का डायरी में कन्नड़ा भाषा में उन्होंने अपने हाथ में लिखा, उसमें लिखा है क्या, ये आरोप है कि उन्होंने bharatiyajanataparty का सेंट्रल कमेटी को लगभग 1000 करोड़ दिया। वित्त मंत्री अरुण जेटली और नितिन गडकरी जी को दोनों को 150 करोड़ के आसपास मिला और राजनाथ सिंह जी को 100 करोड़ मिला। और यहाँ पे ख़त्म नहीं होता है। bharatiyajanataparty का जो वरिष्ठ राजनेता है लाल कृष्ण आडवाणी जी और मुरली मनोहर जोशी जी, दोनों को भी 50 करोड़ मिला। और ये सारे जितने सारे पेमेंट है ये कुछ साल पहले हुआ था 2009 के आसपास, जिस समय वो वहाँ के जो आयरन ओर का जो बहुत बड़ा घोटाला एकदम टॉप में था। इसमें ये भी लिखा है कि गडकरी का बेटा का शादी के लिए भी दस करोड़ रुपया दिया और नाम नहीं है, कुछ जजों को मिलके ढाई सौ करोड़ मिला और कुछ वकील को भी लगभग पचास करोड़ मिला, उनका भी नाम नहीं है। मगर सबसे आपने जो आश्चर्य बात बोला कि आयकर विभाग के पास ये सारे कागजे अगस्त 2017 लगभग डेढ़ साल उनके पास है, मगर अभी तक कुछ नहीं हुआ। और आयकर विभाग का कोई वरिष्ठ अधिकारी अरुण जेटली को लेके भी ये सारे कागजे दिखाए, मगर इसके ऊपर कुछ क्या कहते हैं इन्वेस्टिगेशन कुछ आगे नहीं बढ़ा, बिल्कुल जहाँ था वहीं पे है।
इसके साथ और एक बात आपको पेश करना चाहूँगा कि पैसा कहाँ से येदियुरप्पा के पास पहुँचा उसके बारे में भी जिक्र है, और janaradhanreddy का इस पे क्या रोल रहा इसके बारे में जिक्र है। इसके बारे में हमको ज़रा बताएंगे?
ये देखिए, गाली janaradhanreddy जिसको तीन साल जेल जाना पड़ा और जेल से निकाल के, उनके बाहर आने के नोटबंदी के समय उनका बेटी का शादी में इतना पैसा इन्होंने खर्च किया जो बेंगलोर में अभी ज़िंदगी में किसी ने नहीं देखा, इतना पैसा खर्च किया नोटबंदी का उसी समय जिस समय नोटबंदी चल रहे थे, यानी कि नवंबर 2016, उसके बाद भी एक बार उसको एक दिन के लिए जेल जाना पड़ा, एक और अलग फ्रॉड में था।
नोटबंदी के वक्त।
आज वो ऑन बेल बाहर है, वो बेल्लारी इलाका में वो चुनाव प्रचार नहीं कर पाएंगे। लिखा है इसमें साफ साफ कि yedyurappa ने अपने नाम में लिखा, Gali janaradhanreddy is the key person to make me CM. वो खुद मान रहे कि इन्होंने मुझे मुख्यमंत्री बनाया और सारे नाम लिखा है।
चीफ मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर,
इसमें ऐसे विधायक का नाम भी है जिसको बाद में देखा जाए कि विधानसभा के अंदर अपने मोबाइल में कोई अश्लील पोर्नोग्राफिक फिल्म देख रहे हैं, उनका नाम है, सारे लोगों का नाम है और अपने हाथ में लिखा हुआ है किससे पैसा आया, किसको पैसा मिला, सब सारे सब सब का नाम है इसमें।
पैसा कितना आया इसका भी जिक्र होगा।
वैसे ही अठारह सौ करोड़ के आसपास आया, उतना उन्होंने बांटा।
और चीफ मिनिस्टर रहे, इसके बारे में आपको याद होगा, काफ़ी चर्चा रही। bjp ने उसको एक बार चीफ मिनिस्टर पद से निकाला, उसका पार्टी इसमें टूटी, विजय yedyurappa अलग जगह पर चले गए थे कुछ दिन के लिए। bellarybrothers का और bjp का संबंध बहुत गहरा रहा। इसमें अभी भी उनका छत्र छाया bellarybrothers पे है, सबको मालूम है। तो यह दूसरी बात जो निकल के आती है, जो ये चौकीदारी की बात ये लोग कर रहे हैं, तो बहुत सारे चौकीदारों के नाम में भी इसमें शामिल हैं। और चौकीदारी जिन्होंने कहा कि हम कर रहे थे, इनके दौरान ये सब बातें आ रही है कि खबर उनको मिली थी, डायरी प्राप्त हुआ था, आई डायरी जो है इन, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास था और कोई चौकीदारी लगता नहीं इसके बाद हुई। तो इसके बारे में आपका क्या क्या ख्याल है?
प्रवीर, डायरी पर आने से पहले चूँकि आपने बेलारी बंधुओं की भी चर्चा की, तो मैं बहुत संक्षेप में अपने दर्शकों और श्रोताओं को बेलारी बंधुओं की और bjp के karnataka में जो राजनीतिक शुरुआत हुई या राजनीतिक विस्तार जो हुआ, उसमें उनकी भूमिका पर बहुत संक्षेप में कुछ बातें बताना चाहूँगा। क्योंकि मैं कई बार karnataka में कुछ एक बार चुनाव में और कुछ एक बार विभिन्न पॉलिटिकल पार्टीज़ के कॉन्क्लेव या कॉन्फ्रेंसेज में मुझे अखबार के प्रतिनिधि के तौर पे जाने का मौका मिला, तो मैंने कवर भी किया है। इस इलाके में भी मैं गया हूँ। तो आपने देखा होगा कि bharatiyajanataparty जब karnataka में शुरुआत किया उसने कामकाज का, कामकाज पहले शुरू हो गया था, लेकिन सच पूछा जाए और yedyurappa जी, अगर ये डायरी में सब कुछ साफ सुथरा है तो yedyurappa जी बहुत ऑनेस्ट हैं, honest with in the court, कि वो कहते हैं कि हाँ मैं सीएम बना तो उनकी वजह से बना, बेलारी बंधुओं की वजह से। और बेलारी बंधुओं का bharatiyajanataparty को karnataka में स्थापित करने में अमूल्य योगदान है।
और मूल्यों की आप बात कर रहे हैं,
इसमें हाँ हाँ बिल्कुल, इसमें कोई, आप देखिए जब सुषमा स्वराज जी ने चुनाव वहाँ लड़ा था, वो चुनाव बहुत चर्चित हुआ था सोनिया गांधी, और सोनिया गांधी के खिलाफ क्या-क्या बयानबाजी हुई वो अलग विषय है, लेकिन बेलारी बंधुओं के बगैर क्या उस कल्पना की जा सकती थी उस चुनाव की?
जिसमें सोनिया गांधी के खिलाफ।
तो हमारा ये कहना है
और मेरे जी आपको याद है उस समय सुषमा जी ने क्या कहा कि अगर इटली का कोई महिला भारतवर्ष का प्रधानमंत्री बनेंगे तो मैं अपना सच
<laughs> सर छिला दूंगा। यस यस, वो बहुत चर्चित बयान था। तो ये तो बेलारी बंधुओं की बात हुई कि कैसे bharatiyajanataparty को karnataka में एक बड़ी ताकत बनाने में उनका योगदान था। अपार्ट फ्रॉम जो कम्युनल पॉलिटिक्स थी, खासकर तटीय क्षेत्र में karnataka के, वहाँ पर काफ़ी घमासान इन लोगों ने किया था। उसके अलावा ये दो फैक्टर थे। और अब आते हैं इस डायरी पर। देखिए, भारत में जो वित्तीय घोटाले हैं उनमें डायरियाँ बहुत चर्चित रही हैं और कई डायरियों के बारे में हम सब जानते हैं और उन डायरियों में क्या हश्र हुआ ये भी हम सब जानते हैं। Jain diary, Birla Sahara diary, I mean बहुत सारी डायरियां हैं। तो हमारा ये कहना है कि ये 2009 से इसका ऑपरेशन शुरू होता है। अगर इसमें कामकाज देखा जाए इस डायरी का, एक तरह से इस पर इस पर एंट्री एंट्री हाँ जी
इसको कहते फ्लो, फ्लो इन और फ्लो आउट, जो दोनों की वर्णन इसमें है।
हाँ, और 2017 में खुलासा होता है, माने ये सामने आती है जब वो छापा पड़ता है शिव कुमार पर, माने डिपार्टमेंट तक जाती है, वही वही।
खुलासा नहीं होता है, आईटी डिपार्टमेंट का पहुंचता
लेकिन अगर दूसरे किसी दल का किसी और सेक्शन ऑफ पॉलिटिकल जो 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 सर्किल है उसका अगर मामला होता तो ये फौरन सामने आ जाता, लेकिन नहीं आया। तो 2017 से अब तक ये, हाँ दो साल ये दबा पड़ा है।
करीब दो साल।
अब मेरा ये कहना है कि हम कोई अपनी ओर से आरोप नहीं लगा रहे हैं, हम बिल्कुल ये नहीं कह रहे हैं कि कौन इसमें घपले में शामिल है कौन नहीं शामिल है। हमारा बस ये कहना है कि कोई ये तो बता दे कि ये चौकीदारी वाली सरकार जिसका हर व्यक्ति chowkidar है, अर्थव्यवस्था का चौ, chowkidar है, रक्षा का सौदा chowkidar है, हर चीज का chowkidar इस सरकार में शामिल है, तो आखिर दो साल ये जो बैठे रहे इस डायरी पर, कहाँ गई आपकी चौकीदारी? सबसे बड़ा ये सवाल है, किस लिए आपने इसको बचा कर रखा था? इनकम टैक्स में अगर एक छोटे से आदमी का कोई मामला जाता है, उसका बहुत साधारण कुछ एक हजार कुछ एक लाख पाने वाले आदमी का जिसके पास संपत्ति, तो आपने न जाने कितनी इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाती है, इसका कोई नहीं हुआ। हम आरोप नहीं लगा रहे हैं, लेकिन इसकी पड़ताल तो होनी चाहिए थी। पड़ताल क्यों रुकी, किसने रोकी, चौकीदारी किसने की, चौकीदारी का क्या मतलब है?
प्रवीर,
चौकीदारी किसने नहीं की, इसका क्या मतलब?
नहीं की।
दो कदम पीछे हटके जो सवाल आपने उर्मिलेश जी को किया, ये जिस समय ये सारे घोटाला हुई उस समय लोह आयुष का दाम कीमत बहुत बढ़ गया और चीन का उस समय ओलंपिक गेम्स के लिए वहाँ पे उसका मांग भी बहुत हो गया और karnataka से और आंध्र प्रदेश से भी उस समय विभाजन नहीं हुआ था, चले गए थे। तो उस समय आपको याद है कि उस समय karnataka का जो लोक आयुक्त था संतोष हेगड़े जी, उनका एक मोटा रिपोर्ट आने के बाद अक्टूबर 2011 में yedyurappa को इस्तीफा देना पड़ा, एक महीना उसको जेल जाना पड़ा। उसके बाद bharatiyajanataparty उनको पार्टी से हटा दिया। और ये भी भूलिए मत कि 2014 लोकसभा चुनाव का पहले नरेंद्र modi और अमित शाह ने खुद जाके yedyurappa का बोला कि जो पार्टी karnataka जनता पक्ष छोड़ के bharatiyajanataparty में वापस आ जाए।
वापस।
आपको ये भी याद होगा कि कुछ दिनों के लिए वो मुख्यमंत्री भी बना था, आज वो karnataka विधानसभा में विरोधी दल का is the leader of the opposition.
तो ये भी है कि कुछ दिन दो सौ, दो हज़ार ग्यारह में जो आप कह रहे हैं, 2011 के बाद संतोष हेगड़े जी की रिपोर्ट पे उनको कुछ दिन के लिए bjp छोड़ना पड़ा था और bjp भी क्योंकि 2014 के चुनाव में जा रहे थे, वो एक साफ तस्वीर अपना दिखाना चाहते थे एक वक्त पे। पर janaradhanreddy का इन्फ्लुएंस, मनी पावर, येदियुरप्पा का कास्ट पॉलिटिक्स, इन तीनों को मिलके bjp में फिर वो मुख्यमंत्री बने। पर मैं आपको और एक चीज़ बताना याद दिलाना चाहूँगा, आपका इस पे काम है कि bellarybrothers और वाई एस रेड्डी, एक कांग्रेस में एक bjp में, दोनों
और उस समय उनका बेटा जगन रेड्डी और गाली janaradhanreddy दोनों एक ही चीज कर रहे थे,
एक ही चीज कर रहे थे, एक ही चीज कर रहे थे
गैर कानूनी तरह से लोह अयस्क विदेश में निर्यात हो रहे थे।
और एक साथ मिल के कर रहे थे, ये भी है।
ये दोनों, ये प्रमाण करना भी अलग बात है, मगर ये साफ है कि ओबालापुरम माइनिंग कंपनी करके एक कंपनी है जिसमें एक तस्वीर है, दोनों एक साथ है वहाँ पे।
ठीक है, दोनों तो एक तस्वीर है। इसके बाद
जैसे जैसे सुषमा स्वराज जी का साथ एक बहुत एक वेब में है कि उन्होंने दो गाली janaradhanreddy दो भाई के ऊपर उनको आशीर्वाद कर रहे हैं।
और ये, ये भी है कि इस वक्त जगन रेड्डी और bjp काफ़ी नज़दीक है आंध्र के चुनाव में, पर, पर इस बात को हम अभी इस वक्त छोड़ देते हैं। इस बात पे वापस आना चाहते हैं कि बड़े-बड़े नेताओं के नाम है, एक तो ये है, पर येद्दी का अगर आप व्यक्तिगत रूप से देखें तो वो बड़े बारीकी से सब पेमेंट्स इनफ्लो आउटफ्लो पे दस्तखत करके अपना रिकॉर्ड रखे थे। पर ये
ऐसे उर्मिलेश ने कहा जैन हवाला डायरीज, बिरला पेपर्स, सहारा पेपर्स,
सब में ये था कि ब्लैक मनी का भी एक अकाउंट्स होती है जो खुद अपने लिए रखना पड़ता है। पर एक बात इस पे मैं आपको सवाल आपके सामने रखना चाहूँगा कि ये जो दस्तखत करके इन्होंने लिख-, लिखे थे, ये पहुँचा कैसे शिव कुमार के पास, जो कि कांग्रेस के, अ, एमएलए थे और जो उस वक्त कांग्रेस के दल को टूटने से बचा रहे थे, उसको अपने पैसा खर्च
बचा रहे
और आपको याद है कि गुजरात से सारे विधायक को karnataka बेंगलोर के नज़दीक ले गए थे जिस समय
करके
रिजॉर्ट में
जिस समय अहमद पटेल का राज्यसभा चुनाव चल रहा हाँ जी,
चुनाव चल रहा था। तो शिव कुमार के पास डायरी पहुँचा कैसे और शिव कुमार के घर पे छापा क्यों पड़ा?
ये बहुत ही रोचक कहानी है। और ये कारवा के ये लेख में ये भी आ गया कि 2017 अगस्त में आयकर विभाग का छप्पा लगा शिव कुमार के घर पे, वहीं पे ये डायरी का कॉपी उनको मिल गया और उन्होंने लिखा है कि ये 100% जेन्युइन है। और फिर सारे जिसमें नोट लिखा है, कौन था उस समय येदियुरप्पा, उस समय इसके शिव कुमार के खिलाफ शिकायत किया। किसके पास शिकायत किया? सुशील चंद्र जी ने। Sushil Chandra ji Central Board of Direct Taxes, आज वो निर्वाचन आयोग का ही इलेक्शन कमिश्नर। ये बहुत इंटरेस्टिंग है और वहाँ पे आपको साफ लिखा है कि जब ये शिव कुमार जी का घर आया, कैसे पहुँचा? बोला ये इससे पहले आनंद कुमार जी के पास पहुँचा था और के एस ये ईश्वरप्पा के पास। आज अनंत कुमार जी गुजर गए हैं, मगर उस समय क्या हुआ था, karnataka का प्रेस में बहुत सारे न्यूज़ रिपोर्ट्स है कि जो पर्सनल स्टाफ है, yedyurappa का पर्सनल स्टाफ और ईश्वरप्पा का पर्सनल स्टाफ के बीच जबरदस्त एक झगड़ा हुआ था, कौन डायरी मिलेगा, और डायरी मिल गया और एक कॉपी शिव कुमार जी के पास भी पहुँच गया। तो बहुत ही एकदम
क्या घर का रेट के पीछे ये भी था कि वो डायरी को फिर बरामद करे?
तो मेरा ख्याल है सब लोग इसमें ये बहुत ही ऐसा एक डॉक्यूमेंट है और और भी बहुत रोचक रोचक कहानियाँ आए कि आ, कह रहे कि मुख्यमंत्री और अपना वो एक और अभी वो सांसद हैं, उनको उनके साथ शादी भी कर दिया और उनके उनके पास जो इनके पास शोभा करंदलाजे और उन्होंने कहा ये सब बेबुनियाद है, ये सारे चीज़ें। मगर ये ओरिजिनल डायरी कहाँ है, किसके पास है, इसके ऊपर जांच होना चाहिए कि नहीं, यही बहुत बड़ा सवाल हो।
और परंजय, मुझे लगता है कि जो प्रवीर कह रहे हैं कि आखिर क्या डी शिव कुमार के घर पे ऑल ऑफ सडन जो छापा पड़ा, उसके पीछे सिर्फ यही नहीं था कि कांग्रेस के विधायकों को कैसे वो प्रोटेक्ट कर रहे हैं, कैसे वो अपने फाइव स्टार रिजॉर्ट में उनको जगह दिए हुए हैं, बल्कि ये भी क्या था कि उस डायरी को किसी तरह से इसके हाथ से बाहर करो, क्योंकि अगर तत्काल वो बाहर हो जाती है तो उसका सर्कुलेशन और जगह नहीं होगा, जिससे कि खतरा और ज़्यादा न पैदा हो।
आप ये भी भूलिए मत, उस समय Sushil Chandra Central Board of Direct Taxes का चेयरमैन था और उसको टर्म एक्सटेंड हो गया था।
अच्छा हैंड राइटिंग अच्छा एक चीज़ पे आपने कहा था भी कि हैंड राइटिंग जो है येदियुरप्पा का है, इसका प्रमाण क्या है?
वहाँ पे लिखा है क्योंकि और भी सारे मुख्यमंत्री होके और भी सारे लेख हैं उनके पास, उनके साथ इन्होंने तुलना किया, हैंड राइटिंग मैच किया और लग रहे हाँ ये जेन्युइन है।
हैंड राइटिंग मैच
और एक जगह में ये भी लिखा हुआ है कि ये हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है। मैं मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ क्या क्या लिखा है इसमें। एक जगह में ये भी लिखा है रिपोर्ट में, जब ये सवाल इनका इनके पास उठा था, क्योंकि उनका जो अपना जो फैमिली का ट्रस्ट है वहाँ पे भी कुछ पैसा मिला और ये सब उनसे पूछा था। एक जो वहाँ के कैरावैन लिख रहे हैं कि एक बहुत ही वरिष्ठ वहाँ का राजनेता जिसको मालूम है ये क्या हुआ, उनके पास दिखाया गया। वो बोला ये इसमें कोई दो राय नहीं है, उन्हीं का है। असली बात है कि कैरावैन इन सब लोग के साथ संपर्क किया, किसी ने जवाब नहीं दिया। तो अगर इसमें एकदम पूरी बेबुनियाद है, if the whole thing is a fabrication, by now somebody would have said something. और मैं आपको अब के लिख के बोल, इसके ऊपर जब चिल्ला चिल्ली होगा वही कहानी होगा जो जैन हवाला केस का हुआ, जो बिरला सहारा केस का हुआ। सारे कोशिश चलेगा कि इसको एकदम टू कवर इट अप कर पाएगा कि नहीं अलग बात है, क्योंकि अभी चुनाव आ गया और देखिए क्या होने वाले हैं।
ये भी ये भी हाँ।
उर्मिलेश, इसी बात पे आपको आपके पास आ रहा हूँ। आखिरी बात, क्या चुनाव में इसका असर पड़ेगा?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि आ, आ, जिस तरह विपक्ष हमारे देश में आ, बहुत एकजुट या गोलबंद नहीं है, अभी अभी तक का जो डेवलपमेंट्स दिखाई दे रहा है कि उसके पास भरपूर अपॉर्चुनिटी है, मौक़ों की कमी नहीं है, लेकिन जिस तरह से उनको मौक़ों का इस्तेमाल करना चाहिए और ऑर्गेनाइज करना चाहिए अपने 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 हमलों को, उस तरह का नहीं हो पा रहा है। बहुत छोटे छोटे मसलों को लेकर जो रूलिंग पार्टी है, जिसके पास जाहिर है मीडिया सपोर्ट है, मैसिव मीडिया सपोर्ट है मेन स्ट्रीम मीडिया का, वो जिस तरह छोटे छोटे मसलों को लेकर उलझा रहा है अपोजिशन को, अपोजिशन बड़े मसलों को लेकर न एग्रेसिव हो सके सरकार पर, शायद इसके लिए वो एक बचाव है। जैसे उन्होंने आज ही के दिन जो एक मसला उठाया कि भाई साम पित्रोदा साहब जो राहुल गांधी जी के बड़े करीबी हैं, इनके पिताजी के बड़े करीबी थे, इनके माताजी के बड़े करीबी थे, एडवाइज़र टाइप थे, वो कह रहे हैं कि पुलवामा आतंकी हमले और एयर स्ट्राइक बनाम एयर स्ट्राइक के मामले में पूरी जांच होनी चाहिए कि सच क्या है। और वो कह रहे हैं कि जिस तरह का रिस्पांस था हमारी सरकार का पुलवामा हमले के बाद वो सही नहीं था। अब इसको कह रहे हैं कि ये देशद्रोही किस्म की बात है। तो हमारा कहना है कि ये जो चीज़ें हैं बहुत तरीके से bharatiyajanataparty मौजूदा जो सत्ता सत्तारूढ़ दल है, वो चीज़ों को जैसे जैसे टेलीविज़न चैनलों के नज़रों में ट्रिवियलाइज किया जाता है, उसको हिंदी में कहेंगे तुच्छीकरण है, जैसे चीज़ों को तुच्छ बनाया जाता है ट्रिवियलाइज करके, ठीक उसी तरह से bharatiyajanataparty और इस सरकार के जो बड़े लोग हैं वो बड़े मसलों को हटाने की कला में माहिर हैं। वो ऐसे ऐसे छोटे छोटे मसलों को उठाना चाहते हैं ताकि जो बड़े मसले हैं वो लोगों की नज़रों से दब जाएं।
पर ये तभी हो सकता जब मीडिया उनकी पूरी तरह से साथ दे। और हकीकत है जो एक गोदी मीडिया है, जो मो, modi मीडिया, गोदी मीडिया जो भी कहें, तो उसके लिए ये चीज़ों को टर्न करना जो आप कह रहे हैं, तुच्छीकरण करना शायद संभव हो रहा है।
जो दे रहा है।
कितना हो पाएगा देखना है अभी। पर यह बात ज़रूर है कि chowkidar yedyurappa के डायरी इस वक्त जनता के सामने है, देखें क्या होता है।
प्रवीण, ये भूलिए मत कि 2004 और 2013 इस समय चुनाव का पहले karnataka bharatiyajanataparty का इंचार्ज अरुण जेटली जी से।
आखिरी बात,
ये वास्तव है, ये फैक्ट है। ये भी भूलिए मत कि कैरावैन ने बी एस येदियुरप्पा, अरुण जेटली जी, नितिन गडकरी जी, राजनाथ सिंह जी, लाल कृष्ण आडवाणी जी, मुरली मनोहर जोशी जी को सबको ये रिपोर्ट का सवाल उठाया गया, उनको पूछा कि आपका कुछ कहना है।
आपका क्या व्यू है?
और जब तक ये रिपोर्ट छपा, ये आज 22 तारीख है, कोई जवाब नहीं मिला उनका। अगर ये भी लिखा है कि अगर कुछ जवाब मिल जाएगा तो शायद, और, अगर जवाब मिल जाएगा तो रिपोर्ट में वो डाल देंगे। तो मेरा ख्याल है इससे पहले भी येदियुरप्पा जब 2008 में मुख्यमंत्री बने थे, उस समय भी कुछ कांग्रेस के विधायक, जेडीएस के विधायक को खरीद के लिए आया था और उसी समय गाली janaradhanreddy का पैसे लेके गया। वही कहानी आप घूम फिर के दोबारा। और क्यों इतने दुखी थे येदियुरप्पा, क्यों इतने दुखी थे? उनका कहना मैंने इतने पैसे दिया पार्टी को और आज देखिए पार्टी हमें पार्टी से हटा दिया। It's all coming back.
It's all coming back, but we have to see what Chowkidar Mr. Modi, Chowkidar Mr. Jaitley, Chowkidar Mr. Gadkari, and the biggest Chowkidar Mr. Yeddy, what they do and how it plays up. Yeah. पर जनता के सामने है कि ये क्या हो सकता है और उनके पास इसका जवाब भी है। अपना वोट जो मेरे ख्याल से जो पैंसठ करोड़ बोफोर्स का scam था उस ज़माने में, इससे तो ये कई गुना ज़्यादा है इन्फ्लेशन को गिन के भी। तो मेरे ख्याल से इस, इसका असर इतना आसान नहीं होगा, इसका असर तुच्छीकरण करना गोदी मीडिया के लिए भी। धन्यवाद आपको, देखते रहिएगा newsclick.